नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों कभी कभी मैं पीछे मुड़कर देखता हूं ना तो बड़ी हैरानी होती है, क्योंकि अब से सिर्फ 10 साल पहले की बात है, भारत को कोई पूछता तक नहीं था। दुनिया के पचानवे फीसदी देश हमेशा इस कोशिश में रहते थे कि भारत को कैसे फंसाया जाए, किस तरीके से भारत की फिरकी ली जाए। कभी भारत के कश्मीर के मुद्दे को लेकर, कभी अरुणाचल के मुद्दे को लेकर, कभी भारत के अंदर धार्मिक विवादों को लेकर हमेशा भारत को बदनाम करने की कोशिश की गई। लेकिन आज 10 साल बाद स्थिति देखिए आप, हर कोई देश चाहता है कि भारत उसका मजबूत और करीबी दोस्त बन जाए। भारत के बारे में सुर बदल चुके हैं। ऐसे ऐसे ऑफर आते हैं भारत को जिनके बारे में अब से 10 साल पहले सोच भी नहीं सकते थे। और ये बात मैं क्यों कह रहा हूं आज आपको पता चलेगा। दरअसल फ्रांस ने भारत को एक ऑफर दिया है। ऑफर क्या है? ऑफर यह है कि वो भारतीय नौसेना को चार लड़ाकू विमान देना चाहते हैं। और खास बात यह है कि वो चार लड़ाकू विमान वो अपनी नौसेना से निकाल कर भारत को देंगे कि आप लीजिए, इस्तेमाल कीजिए। और रही बात पैसों की, तो वो बाद में समझ लेंगे। हम आपसे सबसे कम पैसे लेंगे इन लड़ाकू विमानों के लिए, लगभग ना के बराबर ही। अब अगर आप फॉरेन पॉलिसी को नहीं समझते ना, तो आप सोचेंगे कि ये तो बहुत बड़ी ऑफर है, फ्रांस हमारा दोस्त है, फ्रांस ने तो कमाल का ऑफर दिया है। लेकिन अगर आप फॉरेन पॉलिसी को अच्छे से समझते हैं और दुनिया की राजनीति को भी समझते हैं, तो अब तक आपके दिमाग में ये सवाल आ गया होगा कि फ्रांस का फायदा क्या है, क्योंकि बिना फायदे के तो कोई किसी का कुछ नहीं करने वाला, चाहे कोई भी करीबी दोस्त क्यों ना हो। यहां पर फ्रांस का फायदा बिल्कुल है। फायदा यह है कि फ्रांस इन चार लड़ाकू विमानों के जरिए भारत को 114 लड़ाकू विमान बेचना चाहता है। कैसे, मैं आपको समझाता हूं। दरअसल भारतीय नौसेना का एक नया नवेला एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत तैयार हो चुका है। स्क्रीन पर आप उसकी फोटो देख सकते हैं। अब जो एयरक्राफ्ट कैरियर होते हैं उन पर लड़ाकू विमान तैनात होते हैं, तो इसके लिए हमें भारी मात्रा में लड़ाकू विमान चाहिए। इतना ही नहीं, हमारी नौसेना में जो पुराने लड़ाकू विमान शामिल हैं हम उन्हें भी रिप्लेस करना चाहते हैं, क्योंकि अब उनकी उम्र हो चुकी है, वो 30-40 साल पुराने हो चुके हैं। ऐसे में उन्हें मॉडर्न लड़ाकू विमानों से रिप्लेस करना जरूरी है। तो ऐसे में भारतीय वायुसेना सैकड़ों लड़ाकू विमान खरीदना चाहती है और इसे दुनिया की सबसे बड़ी हथियार डील भी कहा जा रहा है। अब इस डील के अंदर फिलहाल दो लड़ाकू विमान सबसे आगे हैं। पहला है अमेरिका का F A eighteen super hornet और दूसरा है फ्रांस का लड़ाकू विमान राफेल एम। अब देखिए, ये बात आप जानते हैं कि आप सभी लोग भी और मैं पर्सनली भी राफेल लड़ाकू विमान को बहुत पसंद करता हूं, क्योंकि इसकी कैपेबिलिटी बहुत अच्छी है। लेकिन जब बात आती है नौसेना के लड़ाकू विमानों की, तो वहां पर चीजें काफी बदल जाती है। और उसी वजह से अब बताया जा रहा है कि इस डील में अमेरिका का F A eighteen super hornet काफी आगे है। इसका कारण यह है कि आने वाले लगभग 20-30 सालों तक चीन को घेरने के लिए भारत और अमेरिका की नौसेनाएं गठजोड़ में बहुत सारे युद्धाभ्यास करेंगी, बहुत सारे मिलिट्री ऑपरेशन करेंगी, ना सिर्फ़ हिंद महासागर में बल्कि चीन के करीब दक्षिणी चीन सागर में भी। ऐसे में अगर दोनों नौसेनाओं के पास एक ही लड़ाकू विमान होगा तो आपस में इंटीग्रेशन करने में बहुत आसानी होती है। इसके अलावा राफेल के मुकाबले F A eighteen super hornet काफ़ी ज़्यादा सस्ता है, कम से कम 20 से लेकर 25 परसेंट सस्ता है। इतना ही नहीं, जो असल चीज़ है वो है फायर पावर। फायर पावर के मामले में एफ़ ए एटीन का कोई मुकाबला नहीं है। यहाँ तक कि जो चीन के बड़े बड़े मिलिट्री स्ट्रेटजिस्ट हैं, वो खुद ये बात कहते हैं कि एक बार को हम अमेरिका के एफ़ थर्टी फाइव सी उसे संभाल ले जाएँगे, लेकिन युद्ध के दौरान F A eighteen super hornet की जो कैपेबिलिटी है और जो फायर पावर है, यानी कि हमलावर क्षमताएँ हैं, वो बहुत ही ज़्यादा है। और इसीलिए अमेरिका के पास आज की तारीख में बहुत ज़्यादा एडवांस एफ़ थर्टी फाइव मौजूद है, लेकिन फिर भी वो एफ़ ए एटीन को सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करता है अपनी नौसेना में। इतना ही नहीं, भारतीय नौसेना के जरूरतों के हिसाब से भी एफ़ ए एटीन में सारी ज़रूरत की चीज़ें हैं। सिर्फ़ एक नहीं थी, वो थी स्की जंप। स्क्रीन पर आप देखिए, ये होती है स्की जंप। और अब एफ़ ए एटीन ने ये टेस्ट भी पास कर लिया है, यानी कि लगभग हर एक पैरामीटर को ये टिक कर रहा है। और ये बात का पता फ्रांस को भी है कि जो ये अरबों डॉलर की डील है ना, उसके हाथों से रेत की तरह फिसल रही है। और इसीलिए उसने ये कार्ड चला है कि वो अपनी नौसेना से चार राफेल निकालकर भारतीय नौसेना को इस्तेमाल के लिए देगा। भारतीय नौसेना उससे यूज टू हो जाएगी और फिर उसे एक क्लियर कट एडवांटेज मिल जाएगा। और जो ये मल्टी बिलियन डॉलर की लड़ाकू विमान डील है, जिसे दुनिया की सबसे बड़ी डील कहा जा रहा है, ये उसे मिल जाएगी और उसकी जो डिफेंस इंडस्ट्री है वो दोबारा फिर से रिवाइव हो जाएगी। क्योंकि हाल ही में देखने को मिला है कि कई देशों ने फ्रांस के साथ रक्षा सौदे रद्द कर दिए हैं। ऐसे में फ्रांस की जो डिफेंस इंडस्ट्री है वो बहुत ही घाटे से जूझ रही है और ये डील पूरी की पूरी फ्रांस की रक्षा कंपनियों को उठाकर रख देगी। हालाँकि आप मुझे कमेंट करके बताइए कि क्या भारत को ये फ्रांस का ऑफ़र एक्सेप्ट करना चाहिए या फिर अपनी ज़रूरत के हिसाब से एक लड़ाकू विमान चुनकर चुपचाप डील कर लेनी चाहिए। कमेंट करके ज़रूर बताएगा। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.